नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में हम लोग Ernest Hemingway के द्वारा लिखा गया एक novella the old man and the sea को डिस्कस करने वाले हैं। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पॉइंट्स बता देना चाहता हूं जो आपके एग्जाम में आप लोगों की हेल्प करेंगे। ये जो नोवेला है the old man and the sea, Ernest Hemingway ने इसे 1951 में लिखा था, 1952 में इसको पब्लिश करा दिया था। और इसके जोनर की बात करें तो ये एक नोवेला है। अब कुछ लोग आप लोगों में से ये सोच रहे होंगे कि नोवेल और नोवेला एक ही होता है। नहीं, नोवेला थोड़ा सा अलग होता है। ये नोवेल से लेंथ में थोड़ा सा कम होता है और Short story से लेंथ में थोड़ा सा ज्यादा होता है, उसको हम नोवेला कहते हैं। अब ये जो नोवेला है the old man and the sea, इसको Ernest Hemingway ने 5 दिनों की स्टोरी के रूप में हम लोगों के सामने पेश किया है, नरेट किया है। ठीक है जी। अब इसी वर्क के लिए Ernest Hemingway को 1953 में Pulitzer Prize मिला था और 1954 में इन्हें Nobel Prize भी मिला था। अब मैं आप लोगों को इस नोवेला के कुछ कैरेक्टर्स के साथ इंट्रोड्यूस करा देता हूं ताकि आप लोगों को स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आए। सबसे पहले ये सैंटियागो नाम का एक कैरेक्टर है। ये एक बूढ़ा मछुआरा है जो क्यूबा में रहता है। सैंटियागो बहुत बूढ़ा हो चुका है, अब इसकी वाइफ भी जीवित नहीं है और अभी भी ये मछली पकड़ने का ही काम करता है। इसके पास एक मछली पकड़ने का काम सीखने के लिए यानी कि फिशिंग सीखने के लिए एक मैनोलिन नाम का लड़का भी आता है और ये मैनोलिन उस समय से सैंटियागो के साथ मछली पकड़ना सीख रहा है जब मैनोलिन मात्र 5 सालों का था। इसके अलावा मार्टिन नाम का एक करेक्टर देखने के लिए मिलेगा। ये करेक्टर जो है मार्टिन, इसके पास एक कैफे है। कैफे का नाम है टेरेस कैफे। इस कैफे में सारे के सारे मछुआरे जो होते हैं वो खाना खाने के लिए आते हैं। सभी लोग एक दूसरे के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। इसके अलावा जो डिमेजियो नाम का एक करेक्टर आपको सुनने के लिए मिलेगा। इसका कोई भी एक्शन इस नोवेला के अंदर तो नहीं है, लेकिन ये जो डिमेजियो जो हैं आइडल हैं सैंटियागो के, राइट, और ये एक बेसबॉल प्लेयर हैं। तो ये हैं इसके कुछ खास करेक्टर्स। अब आप लोगों को मैं इसकी स्टोरी को नरेट कर देता हूं। तो शुरू करते हैं the old man and the sea की कहानी को समझना। ये कहानी एक मछुआरे की है जो क्यूबा में रहता है और उसका नाम सैंटियागो है। उसने तमाम उम्र मछली पकड़ने का ही काम किया है, लेकिन कभी-कभी इंसान का बुरा समय चलता है। इसी बुरे समय की वजह से सैंटियागो ने पिछले 84 डेज में कोई भी मछली नहीं पकड़ी है। इन 84 दिनों में से पहले 40 दिन तो उसकी सहायता करने के लिए एक मैनोलिन नाम का लड़का उसके साथ रहता है। मैनोलिन अभी मछली पकड़ना सीख रहा है और सैंटियागो के साथ उस समय से रहता है जब ये मात्र 5 सालों का था। इसीलिए सैंटियागो से बहुत लगाव है इस मैनोलिन को। 84 दिन हो चुके हैं, कोई भी मछली सैंटियागो नहीं पकड़ पाया है। इसी वजह से उसके आसपास के लोग सैंटियागो को सलाओ कहकर बुलाते हैं। अब सलाओ का मतलब होता है कोई अनलकी पर्सन। अब ये बात जब मैनोलिन के माता पिता को चलती है कि चौरासी दिन से कोई भी मछली सैंटियागो नहीं पकड़ पाया है, इसीलिए जो मैनोलिन के पेरेंट्स हैं वो उसे वापस बुला लेते हैं सैंटियागो के पास से और किसी दूसरी बोट पर मछली पकड़ना सीखने के लिए भेज देते हैं। अब सैंटियागो का तो बुरा वैसे ही समय चल रहा है, कोई बात नहीं भाई, मैनोलिन भी चला गया तो कोई बात नहीं, लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता है कि सैंटियागो ने तमाम उम्र बड़ी बड़ी मछलियों को पकड़ा है, अपने जाल में फंसाया है, जिसकी वजह से ये और इसकी शरीर पर झुर्रियां पड़ गई हैं, धब्बे पड़ गए हैं, जख्मी इसका शरीर हो गया है। ये बूढ़ा बेशक हो गया है लेकिन आज भी इसकी आंखें नीले समुद्र की तरह हैं, नीली हैं और तेज तर्रार काम करती हैं। अब मैनोलिन दूसरी बोट पर जा चुका है, वहां जाकर वो फिशिंग सीख रहा है, पैसे भी कमा रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी उसे सैंटियागो से बहुत लगाव है और हर शाम को वो सैंटियागो के पास आता है ताकि वो उसकी बोट को किनारे पर लगवा सके, उसके इक्विपमेंट को झोंपड़ी में रखवा सके। और एक टेरेस कैफे नाम की जगह है जहां पर सारे मछुआरे बैठकर खाना खाते हैं, वहां पर टेरेस कैफे में सैंटियागो को लेकर जाता है मैनोलिन और उसे खाना भी खिलाता है। अब इस कैफे के अंदर दूसरे मछुआरे भी होते हैं जो खाना खाते हैं। वो लोग इस सैंटियागो का मजाक उड़ाते हैं कि देखो ये आ गए फिशरमैन और इन्होंने पिछले चौरासी दिन से एक भी मछली नहीं पकड़ी है। सैंटियागो मैनोलिन को इसके बदले में कुछ दे तो नहीं सकता, लेकिन अपना एक्सपीरियंस शेयर करता है। सबसे पहले तो सैंटियागो मैनोलिन को उसके खाना खिलाने के बदले में अपने जो आइडल हैं, जो डिमेजियो, उनके बारे में कुछ बताता है। उसके बाद वो अपने जवानी के दिनों का एक्सपीरियंस शेयर करता है मैनोलिन के साथ कि किस तरह से वो मछली को पकड़ा करता था। इसके बाद सैंटियागो और मैनोलिन घूमते घूमते सैंटियागो की झोंपड़ी की तरफ चले जाते हैं ताकि वो सैंटियागो को उसकी झोंपड़ी में ड्रॉप करके आ सके। अब सैंटियागो की झोंपड़ी में जब ये दोनों लोग सैंटियागो और मैनोलिन पहुंच जाते हैं तो मैनोलिन देखता है कि सैंटियागो की झोंपड़ी में बहुत गंदा सा हो रखा है और वहां एक बेड पड़ा है, एक चेयर है और एक टूटा सा टेबल भी है। इसके अलावा दीवारों पर दो चार पेंटिंग लगी हुई हैं। मैनोलिन सैंटियागो को गुड नाइट बोलता है और वहां से चला जाता है। अब सैंटियागो हर रात की तरह सो जाता है और सपने में जो अफ्रीका के समुद्र है उनके किनारे पर लायंस का सपना देखता है, यानी कि शेरों का सपना देखता है। अब अगली सुबह आती है, यानी कि एटी फिफ्थ डे की शुरुआत होती है। सैंटियागो अपनी बोट को समुद्र में लॉन्च करने के लिए तैयार कर रहा है। अब एक बात याद रखना, इस सैंटियागो की जो बोट है वो छोटी बोट है और उसका नाम स्किफ है। ये इसको लॉन्च करने की पूरी कोशिश कर रहा है कि वो जल्दी से जल्दी आज समुद्र में चला जाए। तभी उसकी मदद करने के लिए मैनोलिन वहां पर आ जाता है। अब वो मैनोलिन को बताता है कि आज मैं समुद्र में दूर तक जाऊंगा, गहराई तक जाऊंगा, मैं गल्फ स्ट्रीम की तरफ जाऊंगा ताकि आज मैं किसी ना किसी मछली को पकड़ के ले आऊं। तो जो सैंटियागो की बोट है वो समुद्र में उतर जाती है। वो अपने कांटे या फिर लाइन को समुद्र में डालने लगता है। अब लगभग दोपहर का समय हो जाता है। आज भी दोपहर तक उसके कांटे में कोई भी मछली नहीं फंसी है। तभी सैंटियागो की नजर एक उड़ती हुई चिड़िया द मैन ऑफ वार पर पड़ती है। इस चिड़िया के उड़ने की वजह से ये समझ जाता है कि यहाँ कोई ना कोई मछली उसे मिल सकती है, तो वो अपनी बोट को उसी तरफ ले जाता है। तो वो वहां पर जाकर अपने कांटे को, लाइन को डाल देता है। वहां पर उसके कांटे में 10 पाउंड की एक टूना मछली फंस जाती है। अब इस ट्यूना मछली को देखकर सैंटियागो बड़ा खुश होता है और कहता है कि चलो आज के खाने का तो मेरा काम हो गया और मुझे दूसरी पच-, मछली पकड़ने के लिए जो मांस चाहिए वो मांस भी मुझे मिछली-, मिल गया है। अब उसके थोड़ी ही देर बाद उसके कांटे में एक और मछली फंसती है और इस बार ये लग रहा है कुछ बड़ी मछली है। अब सैंटियागो उसे ऊपर खींचने की कोशिश करता है लेकिन उसे ऊपर नहीं खींच पाता। सैंटियागो समझ जाता है कि इस बार बहुत म-, बड़ी मछली मार्लिन उसके कांटे में फंसी है जो लगभग 18 फीट लंबी होती है। सैंटियागो मार्लिन को ऊपर खींचने की पूरी कोशिश करता है लेकिन खींच नहीं पाता। मार्लिन जो मछली है वो समुद्र में सैंटियागो को अंदर की तरफ खींचने की कोशिश करती है क्योंकि वो मछली उसकी बोट से भी ज्यादा बड़ी है। सैंटियागो पूरे दिन उस मछली को खींचने की कोशिश करता है लेकिन खींच नहीं पाता। तभी सैंटियागो को ऐसा लगता है कि अब शाम हो चुकी है, अब उसकी मदद करने के लिए कोई ना कोई आ जाएगा, लेकिन शाम में भी उसकी मदद करने के लिए कोई नहीं आता। अब रात हो गई है। सैंटियागो किसी भी सूरत में, किसी भी हालत में, किसी भी कंडीशन से ये इस मछली को जाने नहीं देना चाहता। क्यों? क्योंकि सैंटियागो को अच्छी तरह से पता है कि अगर वो मार्लिन मछली को किनारे पर ले जाता है तो सैंटियागो का सारा कर्जा भी उतर जाएगा और उसके पैसों की कमी भी पूरी हो जाएगी। इसलिए वो किसी भी तरह से मार्लिन को जाने नहीं देना चाहता। पूरी रात वो समुद्र में ही रहता है। अगले दिन जब सूरज निकलता है, मार्लिन मछली भूख की वजह से तड़प रही होती है। अब वो सैंटियागो के हाथ में काटने के लिए ऊपर की तरफ आती है ताकि वो सैंटियागो के हाथ से उस लाइन को छुड़ा सके, लेकिन किसी तरह से सैंटियागो उस अपने हाथ को, उस लाइन को बचाने में कामयाब हो जाता है। सैंटियागो की नजर एक बार फिर से उस मछली पर पड़ती है। जब वो मछली ऊपर की तरफ आती है सांस लेने के लिए या कूदते हुए ऊपर की तरफ आती है, गोल गोल घूमती हुई, ताकि वो सैंटियागो से अपने आप को बचा सके, तब सैंटियागो की नजर उस मार्लिन मछली पर पड़ती है और सैंटियागो ये देखता है कि आज तक जितनी भी बड़ी मार्लिन मछली उसने देखी है उन सारी मछलियों से बड़ी मार्लिन मछली यही है। उसे देखने के बाद सैंटियागो दुआ करता है कि वो किसी तरह से इस मार्लिन को किरा-, किनारे तक ले जाने में कामयाब हो जाए, जिसकी वजह से उसके सारे कर्जे समाप्त हो जाएंगे, पैसों की कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। तभी बड़ी मुश्किल से उसको खींचने की कोशिश करता है, जोर लगाता है और अपने आदर्श यानी कि जो जो डिमैजियो हैं उनके बारे में सोचता है कि जो मेरे हीरो हैं जो डिमैजियो, अगर वो इस कंडीशन में होते तो वो क्या करते। और ऐसा सोचते हुए वो कोशिश करता है उस मछली को ऊपर खींचने की। धीरे धीरे करके दूसरा दिन भी समाप्त हो जाता है। रात होने ही वाली है। सैंटियागो काफी थक चुका है, उसे भूख लग रही है। अब अपनी भूख को सेटिस्फाई करने के लिए सैंटियागो समुद्र में एक और कांटा डालता है ताकि कोई छोटी मछली उसके कांटे में फंस जाए और वो अपनी भूख को सेटिस्फाई कर सके। दूसरा जो कांटा वो डालता है उसके अंदर एक छोटी मछली फंस जाती है। सैंटियागो उसे आसानी से ऊपर बोट में लाकर उसे खा लेता है और अपनी भूख को सेटिस्फाई कर लेता है। अब बहुत लंबे समय से मार्लिन मछली की लाइन पकड़ते हुए उसके हाथों में जख्म हो गए हैं और जख्म इतने गहरे हैं, ऐसा लग रहा है कि उसके हाथों से मांस बाहर आ जाएगा। सैंटियागो काफी थक गया है, उसे थकान हो रही है, कमजोरी हो रही है और अब वो कुछ आराम करना चाहता है। इसीलिए वो मार्लिन मछली की लाइन को कस के पकड़ लेता है, पूरी ताकत को पकड़ लेता है और उसके साथ साथ वो लेट भी जाता है। तभी मार्लिन मछली एक बार फिर से गोल गोल घूमते हुए ऊपर छल ऊपर की तरफ को छलांग लगाती है, जिसको देखकर सैंटियागो एक बार फिर से पूरी ताकत के साथ लाइन को पकड़ लेता है। लेकिन इस बार सैंटियागो ये भी डिसाइड कर लेता है कि अब वो इस मार्लिन मछली को मार देगा, किसी भी तरह से वो उसे मार देगा और अपना भाला उठाता है। जब मछली ऊपर की तरफ आती है तो सैंटियागो उस मछली के चेस्ट में अपना भाला घुसा देता है, जिसकी वजह से उस मछली की डेथ हो जाती है। यानी कि मार्लिन मछली अब मर चुकी है, उसके अंदर से खून निकलना चालू हो गया है, लेकिन अभी भी वो समुद्र के अंदर ही है। मार्लिन मछली के मर जाने के बाद बड़ी मुश्किल से मशक्कत करते हुए सैंटियागो उसे क्यूबा की किनारे की तरफ को खींचने की कोशिश करता है। ऐसे करते करते तीसरा दिन भी निकल जाता है। अब जो मार्लिन मछली है उसके अंदर से खून बह रहा है। उसके खून की गंध को सूंघते हुए एक शार्क मछली आ जाती है और वो मार्लिन को खाने की कोशिश करती है। मार्लिन का लगभग 40 पाउंड मांस वो शार्क मछली खा जाती है, लेकिन किसी तरह से शार्क मछली को भगाने में कामयाब रहता है सैंटियागो। लेकिन इस मार्लिन के अंदर से अभी भी खून निकल रहा है, जिसकी वजह से दूसरी शार्क मछलियां, इस बार कोई एक मछली नहीं है, शार्क मछलियों का पूरा ग्रुप आ जाता है। सैंटियागो देखता है कि उसके समुद्र का किनारा अब नजदीक ही है। वो जल्दी जल्दी अपनी बोट को किनारे के पास ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार शार्क का पूरा ग्रुप आया है उस मार्लिन मछली को खाने के लिए और जो शार्क मछलियां हैं वो बहुत तेजी के साथ खा जाती हैं उसको। अब सैंटियागो के पास मार्लिन के नाम पे उसके ढांचे के अलावा कुछ नहीं बचा है। किसी तरह से उस ढांचे को ही सैंटियागो किनारे पर लाता है, उस ढांचे को किनारे पर छोड़ता है और अपनी झोंपड़ी के अंदर सोने के लिए चला जाता है। पूरी रात वो सोता रहता है।
अगली सुबह मैनोलिन की निगाह सैंटियागो पर पड़ती है। वो देखता है सैंटियागो अभी जीवित है। उसको जीवित देखकर मैनोलिन को बड़ी खुशी होती है, लेकिन मैनोलिन की निगाह सैंटियागो के हाथों पर भी पड़ती है। उसके हाथ बड़े ही जख्मी हो चुके हैं। इसीलिए मैनोलिन सैंटियागो के लिए एक कॉफी लेकर आता है। अब जो मार्लिन मछली का ढांचा है वो समुद्र के किनारे ही पड़ा हुआ है। लोग उसको देखने के लिए आ रहे हैं, उसको देखने के लिए भीड़ इकट्ठा हो चुकी है। सभी लोग, जो लोग सैंटियागो का मजाक उड़ाते थे, वो लोग भी अब सैंटियागो की रेस्पेक्ट करने लगे हैं कि सैंटियागो एक अच्छा फिशरमैन है। तो मैनोलिन भी यहाँ पर एक चीज डिसाइड करता है। वो कहता है कि मुझे ना तो अब समाज की और ना ही अपने माँ-बाप की परवाह है, मैं अब फिशिंग सीखूंगा तो तुम्हारे साथ ही सीखूंगा, अब मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। लोगों का भीड़, लोगों का जमावड़ा उस मा-, मार्लिन के ढांचे को देखने के लिए आ रहा है, लेकिन सैंटियागो तो अपनी झोंपड़ी के अंदर जाकर आराम से सो जाता है। उसकी देखरेख करने के लिए मैनोलिन वहां पर होता ही है और सैंटियागो सोते हुए एक बार फिर से अफ्रीका के समुद्र के किनारे पर शेरों को खेलते हुए देखता है, लायंस को खेलते हुए देखता है। इसी के साथ ये कहानी खत्म हो जाती है। आई होप ये कहानी आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।